नमस्कार दोस्तों, selection india में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज फिर से हम हिस्ट्री के बहुत ही प्रीलिम फैक्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट मुद्दे, जो आज का मुद्दा होगा दोस्तों वो है हमारा मुगल कालीन जो मुद्रा व्यवस्था थी, मतलब मुगल काल में जो भिन्न भिन्न शासक रहे थे, जैसे बाबर है, अकबर है, शाहजहाँ है, जहांगीर है, बीच में शेरशाह सूरी भी, हालांकि वो मुगल काल के समय रहा था लेकिन वो मुगल कालीन नहीं था, ठीक है ना। तो इनसे संबंधित जो मुद्रा व्यवस्था है उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है ना, बेहद इंपॉर्टेंट है। और पीसीएस से लेकर के एसएससी सीजीएल से लेकर के विभिन्न एग्जामों में, एपीएफओ से लेकर विभिन्न एग्जामों में ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है दोस्तों। तो हमारा पहला जो टॉपिक है इसमें वो है बाबर, क्योंकि बाबर ही सबसे पहले भारत में आया था, जिसने पहला अपना जो आक्रमण किया था वो 1526 में किया था, ठीक है ना। तो इसने जब भारत पर शासन स्थापित किया, हालांकि ज़्यादा समय तक ये नहीं रहा, लेकिन उस दौरान भी कुछ मुद्रा व्यवस्थाएं इसने लागू की थी। जैसे अगर हम बाबर की बात करें तो एक शाहरुख नाम का सिक्का इसने चलवाया था, वो चलवाया था काबुल में, ध्यान रखना, और ये चांदी का सिक्का था, ठीक है ना। वहीं एक बाबरी नाम का सिक्का चलवाया था, ये कांधार में चलवाया था, और ये भी सिक्का किसका था, चांदी का ही सिक्का था। बाबर जो है अपने सिक्कों के एक तरफ जो है वो कलमा लिखवाता था और उसी तरफ चारों खलीफाओं के नाम भी लिखवाता था, ठीक है ना। खलीफा मतलब जो इनको सुल्तान की उपाधि देते थे एक वैधानिक तौर पर, ठीक है ना, उनको क्या बोला जाता था, खलीफा बोला जाता था, ठीक है ना। जो शासक इनसे खलीफा के द्वारा मान्यता प्राप्त करके शासन स्थापित करता था उसे एक वैध शासक माना जाता था, ठीक है ना। तो ये उन्हीं चारों खलीफाओं के क्या करवाता था, नाम एक तरफ, और दूसरी तरफ बाबर खुद का नाम और अपनी उपाधि का नाम भी सिक्के पर लिखवाता था, ठीक है ना। वही हम बात करें शेरशाह सूरी की, ये शेरशाह सूरी हालांकि बाबर के <clears throat> कोई जन्म या वंश का नहीं है, इसने हुमायूं को हरा करके भारत में उसी दौरान मुगल फेज में ही शासन स्थापित किया था, ठीक है ना। तो उस दौरान इसने क्या चलवाए थे, सिक्के चलवाए थे, ठीक है ना। तो इसने रुपया चलवाया था जो 180 ग्रेन का था, ध्यान रखना, और ये चांदी का था। वहीं एक दाम चलवाया था इसने, दाम जो सिक्का था वो तांबे का सिक्का था और एक रुपया बराबर 40 दाम के होता था। इसका मतलब क्या है, रुपए की वैल्यू दाम से 40 गुना क्या थी, ज्यादा थी, ठीक है ना। वहीं दोस्तों अगर मैं मुगल काल में दाम की बात करूं तो इस दाम को पैसा भी कहते थे कहीं कहीं, और कहीं कहीं इसे कुलुस भी कहा गया है, ध्यान रखना। ये दाम ही था जिसे हम कभी कभी पैसा भी बोलते थे और कभी कभी इसे कुलु कुलुस भी बोलते थे। अब हम बात करते हैं अकबर के समय की। तो अकबर ने सबसे पहले पंद्रह सौ सतासी में दिल्ली में एक शाही टकसाल का क्या किया था, निर्माण किया था और उसका प्रधान नियुक्त किया गया था ख्वाजा अब्दुल समद को, ठीक है ना, ख्वाजा अब्दुल समद को, ठीक है ना। इसने एक मोहर नाम का सिक्का चलवाया था जो सोने का सिक्का था और एक मोहर बराबर नौ रुपए के, नौ रुपए के बराबर होती, तो मोहर की वैल्यू काफी ज्यादा थी। वहीं एक चांदी का जलाली चलवाया था अकबर ने, जो चौकोर भी हो सकता था और आकार में वर्गाकार भी हो सकता था। अकबर ने एक इलाही नाम का सिक्का चलवाया था जो किसका था दोस्तों, जो सोने का सिक्का था, ठीक है ना, जो गोलाकार था आकृति में और एक इलाही बराबर होता था टेन रुपए की। इसका मतलब क्या है, इलाही की वैल्यू और ज्यादा थी, ठीक है ना। वहीं अकबर ने सबसे छोटा सिक्का, मुगल काल का सबसे छोटा सिक्का जो था वो जीतल था। जीतल जो था वो तांबे का सिक्का था, ठीक है ना। ये दाम के जो दाम सिक्का था उसके पच्चीसवें भाग के बराबर था, मतलब 25 जब जीतल हम इकट्ठा करेंगे तो एक दाम के बराबर होगा, ठीक है ना। उसके साथ ही जब अकबर ने असीरगढ़ की फतेह करी थी, असीरगढ़ का जो किला जीता था उसके खुशी में एक सोने का सिक्का चलवाया था, है ना। इस सिक्के के एक और बाज की आकृति थी तथा दूसरी ओर टकसाल का नाम था और टकसाल की जो तिथि थी वो तिथि भी क्या करवाया करवाई थी, अंकित करवाई थी। अकबर वो शासक था, भले ही मुस्लिम शासक था, लेकिन उसने अपने सिक्कों पर राम सीता के नाम भी अंकित करवाए और देवनागरी लिपि में राम सिया भी अकबर ने अपने सिक्कों पर लिखवाया था, ठीक है ना। वहीं हम जहांगीर की बात करें तो जहांगीर ने एक निसार नाम का चांदी का सिक्का चलवाया था। किसका? निसार पूछेंगे किसके शासनकाल में, तो जहांगीर के शासन में किसका था? चांदी का सिक्का था और ये रुपए के एक बटे चार के बराबर था, रुपए का चौथा भाग था ये, ठीक है ना। वहीं जहांगीर ने जीतल भी चलवाया था, ये किसका सिक्का था? तांबे का सिक्का था, ठीक है ना। तो जीतल जहांगीर ने भी चलवाया और अकबर ने भी चलवाया था। वहीं अगर हम शाहजहां की बात करें तो शाहजहां ने आना को चलवाया था, किसको? आना, और ये चांदी का सिक्का होता था और एक आना जो होता था वो रुपए के सोलहवें भाग के बराबर होता था, ठीक है ना। औरंगजेब ने वहीं कलमा, सबसे पहले जो कलमा लिखा जाता था, मैंने बताई थी कि यहाँ जो है बाबर कलमा लिखवाता था सिक्कों पर, लेकिन इसने कलमा अंकन करने वाली जो प्रथा थी उसे क्या कर दिया था, खत्म कर दिया था, उस प्रथा पर रोक लगा दिया था। और इसने अपने शासनकाल के अंतिम वर्ष में, ठीक है ना, कुछ सिक्कों पर मीर अब्दुल बाकी सहवाई, ध्यान रखना इस नाम को, मीर अब्दुल बाकी सहवाई द्वारा कुछ पद्य जो थे वो अंकित थे, उन पद्य को, उन लिखे हुए पद्य को अपने सिक्कों पर क्या करवाया था इसने, अंकित करवाया था, ठीक है।
और इसी औरंगजेब के शासनकाल में सर्वाधिक टकसाल देखने को मिली थी। कितनी थी? 85 टकसाल। पूछ लेगा सबसे ज्यादा टकसाल का विकास या निर्माण किसके शासनकाल में रहा, तो औरंगजेब के शासनकाल में रहा था, ठीक। टकसाल मीन्स जहां सिक्के की, सिक्के ढाले जाते हैं उनको हम बोलते हैं टकसाल बोलते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखना। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो कुछ फैक्ट हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, इन्हीं से मुद्रा व्यवस्था से ही संबंधित। टकसाल का जो प्रमुख होता था वो दरोगा ए दारुल जर्ब होता था। दरोगा ए दारुल जर्ब ये टकसाल का प्रमुख होता था, मुखिया होता था, ठीक है ना। सिक्का ढालने वाला जो होता था उसे हम मेहरकान कह सकते थे या जराब कहते थे। पूछ लेगा जराब और मेहरकान कौन है, तो सिक्का ढालने वाले को जराब या मेहरकान कहा जाता था। ताजा सिक्का वो होता था कि जिस शासन काल के समय में ऐसा सिक्का जो बहुत ज्यादा प्रचलन में था उस सिक्के को क्या बोलते थे, ताजा सिक्का कहा जाता था। वहीं अगर खजाना सिक्का की बात करूं तो ऐसे सिक्के जो आ, आ, मुख्य राजा के, जो वर्तमान राजा के पूर्व में ढाले गए थे, उन सिक्कों को बोला जाता था खजाना सिक्का। वहीं महमूदी की बात करें तो गुजरात में ये बहुत ज्यादा प्रचलित एक चांदी का सिक्का था। पूछने का महमूदी क्या था, तो गुजरात में बहुत ज्यादा प्रचलित एक चांदी का सिक्का था। वहीं हम कौड़ियों की बात करें तो ये समुद्री उत्पाद थे जो मालदीव से आयात किया जाता था, ठीक है ना। और 2500 कौड़ी बराबर एक रुपए के होता था, ठीक है ना। तो ये थी दोस्तों मुगलों के समय में चलाई गई मुद्रा व्यवस्था, जो किसी न किसी एग्जाम में इससे निश्चित रूप से क्वेश्चन आते ही आते हैं। और दोस्तों हम बेहद सरल तरीके से हिस्ट्री के जो फैक्ट नुमा क्वेश्चन होते हैं उनको क्या कराएंगे, कवर कराएंगे। बस आपको उन पर क्या करना है, फोकस देना है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों।